नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. और गाइज आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक Budget Laptop जो है Asus की तरफ से। और गाइज ये है Asus का VivoBook 14 और ये है वो एक्चुअल लैपटॉप। गाइज इस पर्टिकुलर लैपटॉप को मैं यूज़ कर रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से और ये एक Budget Laptop इसलिए है क्योंकि इसकी प्राइसिंग बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है। प्राइसिंग की बात हम बाद में देखेंगे। और यहाँ पे आपको इंटेल के 11 जनरेशन Processor देखने मिलता है। सो यहाँ पे हमारे पास जो वेरियंट है इसमें आपको देखने मिलता है इंटेल का Core i5 11th generation. और इस पर्टिकुलर लैपटॉप की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे जो डिस्प्ले उन्होंने प्रोवाइड किया है वो कम्प्लीटली एक टच डिस्प्ले है। तो जी हाँ, आप टैबलेट के तौर पे भी इसे यूज़ कर सकते हो। प्लस इसमें उन्होंने अर्गो लिफ्ट हिंज प्रोवाइड किया है जिसकी हेल्प से डायरेक्टली आप इस लैपटॉप को 360 डिग्रीज में यहाँ पे रोटेट कर सकते हो और एज अ टैब भी यूज कर सकते हो। सो गाइस ढेर सारे और फीचर्स है इस पर्टिकुलर लैपटॉप में। सो यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली हम करते हैं इसकी unboxing. सो यहाँ पे बॉक्स के आगे की तरफ आपको Asus VivoBook की बैजिंग उन्होंने प्रोवाइड किया है। साइड में आपको MRP और कुछ एडिशनल डिटेल्स देखने मिलते हैं। पीछे की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलता है उसका मॉडल नंबर जो है TP470E और इसमें आपको देखने मिलता है Core i5 11 generation, eight G B RAM, five one two G B की SSD और ढेर सारे और फीचर्स जिसे हम वीडियो में देखेंगे। सो गाइस जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं यहाँ पे सबसे पहले वो एक्चुअल लैपटॉप आपको देखने मिलता है और ये काफी लाइट वेट है तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। उसी के साथ नीचे की तरफ यहाँ पे उन्होंने कुछ यूजर मैनुअल और कुछ पेपर वर्क प्रोवाइड किए हैं। और राइट हैंड साइड के कंपार्टमेंट में यहाँ पे आपको देखने मिलता है उसका चार्जिंग ब्रेक और उसकी पावर कॉर्ड। और उसी के साथ यहाँ पे एक छोटे कंपार्टमेंट में आपको Asus pen भी देखने मिलता है। एंड गाइस that's it, यही सारी चीजें आपको बॉक्स के अंदर देखने मिलती है। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे उन्होंने हाई क्वालिटी प्लास्टिक का यूज़ किया है और इसके कलर की अगर मैं बात करूँ तो सिल्वर कलर उन्होंने यहाँ पे यूज़ किया है। यहाँ पे जो हिंज उन्होंने प्रोवाइड किया है वो भी काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का हिंज उन्होंने यूज़ किया है, क्योंकि यहाँ पे आपको अर्गो लिफ्ट हिंज देखने मिलता है जो 360 डिग्रीज में आपके लैपटॉप की स्क्रीन को यहाँ पे रोटेट करता है। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आपको चाहिए तो आप 180 डिग्री में भी आपके लैपटॉप को यहाँ पे टर्न कर सकते हो और अगर आपको चाहिए टैबलेट फॉर्म में तो डायरेक्टली 360 डिग्रीज में भी आप इसे टर्न करके एज अ टैबलेट भी यूज़ कर सकते हो। सो गाइज ओवरऑल जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है। उसी के साथ हम बात करेंगे इसके पोर्ट्स की। तो लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको देखने मिलता है केंसिंगटन लॉक, यूएसबी पोर्ट उन्होंने प्रोवाइड किया है और राइट हैंड साइड में आपको देखने मिलता है उसका पावर का input, full size HDMI port, USB port, Thunderbolt port provide किया है, 3.5 mm का जैक देखने मिलता है, माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट उन्होंने प्रोवाइड किया है, एलईडी लाइट इंडिकेटर्स और power on button. So guys यहाँ पे जो पावर ऑन बटन का प्लेसमेंट उन्होंने दिया है राइट हैंड साइड पे वो मुझे थोड़ा बहुत ऑड पोजीशन यहाँ पे लगा, बट ठीक है कोई बात नहीं। उसी के साथ हम बात करेंगे इसके डिस्प्ले की। तो यहाँ पे आपको 14 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले देखने मिलता है, जिसका एस्पेक्ट रेशियो है सिक्सटीन इस टू नाइन और यहाँ पे उन्होंने आईपीएस लेवल पैनल प्रोवाइड किया है जो आता है ग्लॉसी फिनिश के साथ। और यहाँ पे जो डिस्प्ले है कंप्लीटली टच डिस्प्ले है। सो बेसिकली आप इसे फिंगर से भी ऑपरेट कर सकते हो या फिर जो एसूस पेन उन्होंने प्रोवाइड किया है उसकी हेल्प से भी आप इसे ऑपरेट कर सकते हो। सो भाई डिस्प्ले के मामले में या फिर जो पेन है एसूस पेन, उसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। उसी के साथ यहाँ पे अगर मैं इसके ब्राइटनेस की बात करूँ तो सिर्फ उन्होंने 250 निट्स की ब्राइटनेस प्रोवाइड की है। सो ब्राइटनेस के मामले में मुझे इतना बढ़िया इसकी ब्राइटनेस नहीं लगी, एटलीस्ट 400 निट्स की ब्राइटनेस उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड करनी चाहिए थी। बट जी हाँ गाइज, ओवरऑल एक काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है और सबसे इंपॉर्टेंट बात मतलब एक टच स्क्रीन डिस्प्ले आपको देखने मिलता है इतने Budget Laptop में। गाइज फिर हम बात करेंगे इसके सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट की तरफ जो है इसका Processor. सो यहाँ पे आपको इंटेल का Core i5 11th generation processor देखने मिलता है। उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने फोर जी बी का Intel Iris Xe graphics provide किया है, जो यहाँ पे आता है इंटेल की यू एच डी ग्राफिक के साथ। और यहाँ पे एट जी बी का D D R four RAM, five one two G B का एन वी एम एक्सप्रेस की एस एस डी उन्होंने प्रोवाइड की है। सो गाइस ओवरऑल जो इसका कॉन्फ़िगरेशन है वो काफ़ी तगड़ा कॉन्फ़िगरेशन है और यहाँ पे आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स भी इसमें देखने मिलते हैं फोर जी बी के। सो बट ऑब्वियस यहाँ पे हमने गेमिंग भी इसमें ट्राई किया। सो जो कैजुअल गेमिंग होता है जैसे वैलोरेंट गेम, वो काफ़ी बढ़िया तरीके से इसमें चल जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी से लेकर सिक्सटी के बीच में आपको एफ पी एस यहाँ पे देखने मिल जाता है। एंड बट ऑब्वियस उसी के साथ यहाँ पे हमने जी टी ए फाइव गेम भी इसमें खेला और ऑप्टिमल सेटिंग्स पे यहाँ पे आपको अप्रॉक्सीमेटली थर्टी टू फिफ्टी F P S के बीच में फ्रेम रेट मिलेगा। हालांकि यहाँ पे हमने कुछ कस्टमाइजेशंस इसमें किए थे तो हमें ऑन एन एवरेज कांस्टेंट यहाँ पे थर्टी एफ पी एस मिल रहे थे। सो थर्टी एफ पी एस पे जो जी टी ए फाइव गेम था वो काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे वर्क कर रहा था। उसके अलावा अगर आप इसे मल्टीटास्किंग या फिर ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हो तो भाई यहाँ पे आपको कोई भी लैग महसूस नहीं होने वाला। एंड उसी के साथ हम बात करेंगे इसके एसूस पेन की, तो यहाँ पे उन्होंने एसूस पेन भी प्रोवाइड किया है जहाँ पे आपको दो बटन्स इसके ऊपर देखने मिलते हैं जिसे आप कस्टमाइज भी कर सकते हो। और अगर मैं इसके बैटरी की बात करूं तो अंदर की तरफ यहाँ पे फोर ए बैटरी उन्होंने प्रोवाइड की है जो आपको यहाँ पे लास्ट करेगी एक साल तक। सो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, आप इसे टैबलेट के तौर पे भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आपको चाहिए तो ड्राइंग हो गया, स्केचेस हो गया, वो काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। और आप देख सकते हो यहाँ पे जो थ्री डी मॉडल्स होते हैं, बेसिक थ्री डी मॉडल्स, उसे आप काफ़ी बढ़िया तरीके से इसमें डिज़ाइन कर सकते हो। एंड जी हाँ, जो पेन है, जो एसूस पेन उन्होंने प्रोवाइड किया है उसके लिए उन्होंने एक छोटा सा स्ट्रैप प्रोवाइड किया है जो यहाँ पे मैग्नेटिकली स्टिक हो जाता है आपके बैक पैनल पे, लैपटॉप के बैक पैनल पे, जिसके ऊपर आप काफ़ी बढ़िया तरीके से पेन को प्लेस कर सकते हो। उसी के साथ हम बात करेंगे इसके कीबोर्ड की, तो यहाँ पे उन्होंने बैकलिट चिकलेट कीबोर्ड प्रोवाइड किया है और ये काफ़ी स्टर्डी फील देता है जब भी आप इसके ऊपर टाइप करते हो।
और यहाँ पे जो बैकलिट प्रोवाइड किया है वो यहाँ पे आपको थ्री ब्राइटनेस लेवल के साथ आता है। सो जो बैकलिट कीबोर्ड है वो भी काफ़ी बढ़िया तरीके से आपको विजिबल होगा जब भी आप रात के टाइम पे इस पे वर्क कर रहे हो। और फिर हम बात करेंगे इसके ट्रैक पैड की, तो यहाँ पे आपको डिसेंट साइज ट्रैक पैड देखने मिलता है और ट्रैक पैड के अंदर ही यहाँ पे उन्होंने फिंगरप्रिंट स्कैनर भी प्रोवाइड किया है और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पे वर्क करता है। उसी के साथ हम बात करेंगे इसके कैमरा की, तो यहाँ पे उन्होंने वेबकैम प्रोवाइड किया है जो है सेवन ट्वेंटी पी का और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है, लो लाइट परफॉर्मेंस भी इसकी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आपको फेस ट्रैकिंग का भी फंक्शनलिटी देखने मिलता है। सो जी हाँ, ऑनलाइन लेक्चर्स हो गए या फिर मीटिंग्स हो गए, उसके लिए आप इस पर्टिकुलर कैमरा को काफ़ी अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो। और फिर हम बात करेंगे इसके कनेक्टिविटी की, तो इसमें आपको ब्लूटूथ भी देखने मिलता है। उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने वाईफाई सिक्स भी प्रोवाइड किया है। सो गाइस ओवरऑल जो इंटरनेट कनेक्टिविटी यहाँ पे आपको देखने मिलने वाली है वो काफ़ी बढ़िया है इस पर्टिकुलर लैपटॉप में। उसी के साथ हम बात करेंगे इसके स्पीकर्स की, तो यहाँ पे आपको डाउन फायरिंग स्पीकर्स देखने मिलते हैं नीचे की तरफ और यहाँ पे डुअल स्पीकर्स उन्होंने प्रोवाइड किए हैं। सो यहाँ पे मैं आपको एक सैंपल वीडियो प्ले कराऊंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी sound quality.
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be your mine? I
So guys जो ओवरऑल साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे आपको सुनाई देती है। और फिर हम बात करेंगे इसके बैटरी लाइफ की, तो यहाँ पे आपको 42 वॉट आवर्स की बैटरी उन्होंने प्रोवाइड की है जो यहाँ पे आता है 65 वॉट्स के फास्ट चार्जिंग के साथ। सो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 49 मिनट्स में आपका लैपटॉप यहाँ पे 60% चार्ज होने वाला है, जो बहुत ही बढ़िया बात है। प्लस गाइज अगर आप चाहो तो इस पर्टिकुलर लैपटॉप को आप पावर बैंक की हेल्प से भी पावर ऑन कर सकते हो। बट गाइज यहाँ पे आपको स्लो चार्जिंग इसमें देखने मिलने वाली है, बट ऑब्वियस पावर बैंक की हेल्प से सिर्फ आप इसकी बैटरी कांस्टेंट लेवल पे मेंटेन रख सकते हो। बट गाइज ये एक एड ऑन है कि यहाँ पे पावर बैंक की हेल्प से भी आप इसे चार्ज कर सकते हो। एंड फाइनली गाइज यहाँ पे हम आते हैं माई एसयूस सॉफ्टवेयर के ऊपर, जहाँ पे आपको इसमें कई सारी एक्सेसिबिलिटी मिलेगी, जैसे कि आप इसकी परफॉर्मेंस यहाँ पे टेस्ट कर सकते हो, अगर आपको कोई भी क्वेरी है उसके ऊपर आप रेज कर सकते हो। प्लस गाइज यहाँ पे माई एसयूस लिंक का भी फंक्शनैलिटी उन्होंने प्रोवाइड किया है, जिसकी हेल्प से आप स्मार्टफोन को लिटरली आपके लैपटॉप के ऊपर मिरर कर सकते हो। और अगर आपको चाहिए तो आपके लैपटॉप की स्क्रीन भी यहाँ पे आप स्मार्टफोन के ऊपर मिरर कर सकते हो और सारी चीज़ें आपके लैपटॉप की डायरेक्टली फ़ोन की हेल्प से यहाँ पे ऑपरेट कर सकते हो। और गाइज ये जो एसयूस का vivobook 14 laptop है ये काफ़ी बढ़िया और Budget Laptop है। स्पेशली इसके स्पेक्स भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। प्राइसिंग की अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसकी प्राइसिंग स्टार्ट होती है fifty one thousand nine hundred ninety rupees की प्राइस में, जहाँ पे आपको इसका core I three, core i five और कोर आई सेवन वेरिएंट भी देखने मिलता है। सो आपके हिसाब से आपको जो वेरिएंट चाहिए आप इसमें परचेस कर सकते हो।
और गाइज अगर किसी को इस पर्टिकुलर लैपटॉप को परचेस करना है तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा, वहां पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। सो गाइज बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही tech रिलेटेड unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।